नमस्कार मैं हूँ राहूल तिवारी और आप देख रहे हैं आर्थ परकाश न्यूस चंडिगड शुक्रवार को दोपहर दो बजे वित्मंत्री निर्मला सीतारमंड द्वारा संसद में बजट पेश किया जाना है पिछले पांच सालों में आर्थिक उपलब दिया रहे है या तो आप इसके निरंदरता में देखे इस बजट को या फिर आर्थिक बंदी के रूप में देखें कई बार हम ये आशागरते हैं कि देश का आने वाला बजट हर भारतिय चाहे वो व्यवपारी हो किसान हो या विध्यार्थी हो या फिर देश की आम जनता ही क्यों न हो वो ये सोचते हैं कि क्या उनके लिए क्या नया लेके आता है ये नया बजट तो इसी मामले पर चंडीगड के अलग अलग वर्गों से बात की और जाना की क्या राय है और वो उन्हों क्या चाहते हैं नए बजट से आईए दिखाते हैं आपको क्या कहा उन्होंने नरेश कुमार प्रेज़ेंट चंदिगड फरनिचर एसोशीजन जो अब की बार बजट आने वाला है तो उसमें आप जो व्यपार मंडल है चंदिगड का वो क्या एक्सपेक्ट करता है व्यपारियों के लिए एक तो सबसे पहले जो इंट्रेस्ट उप लोन है आठ या नो परसेंट है जैसे चाइना में है चाइना में चीयार परसेंट है अगर शरकार सात्य व्यपारी ग्रोथ हे इंड重要 हो result होए तो इंट्रेस्ट ओपरइट च्यार परसेंट होना चाहिए ताकि इंड़स्ट्री हम चाइना का मुकावला कर सके हैं Secondly, जो ATC में डेड़क्षन है वो कई सालों सो ये डेड़ लाग रुपे है तो ये डेड़क्षन ही बढ़नी चाहिए तिसरी हर व्वपारी की जैसे इंसुरेंस जो नी जुरूरी होनी चाहिए और ये मेनेटरी होनी चाहिए इंसुरेंस ये सरकार ऐसा प्रस्ताव पास करें कि हर बंदा इंसूर्ड हो तिसरी बात ये है व्वपारी जो इंकम टेक्स की सलैब है पांच लाग रुपे वो ही बढ़नी चाहिए हम उसके डिमांड करते हैं तक व्वपार ओर ग्रोथ करें फोर्त ये है जो जीस्टी है 18 पर नशे से हमारे फरनीशर में वो बहुत ज्यादा है क्योंकि नसस्टी आइटम होगी ये फरनीशर की तो ये जीस्टी हम डिमांड करते हैं ये बारा ये आठ प्रेसेंट की रेंज में होना चाहिए ताकि व्वपार ग्रोथ हो उसके जैसा कि अब नए साल पर अपके जो मोदी जी ने पिछले साल का बजट था उसमें व्वेपारियों के लिए क्या था और वो किस तरह से अगर उसका नेगेटिव पॉइंट देखा दे तो वो किस तरह से आपके लिए नेगेटिव रहा होगा नेगेटिव नहीं कह सकते हम इसको मोदी जी ने अच्छा काम किया है पहले जैसे लाग रुपी की शूट थी पांस लाग कर दी अगर और हम इस तो इंडिस्टी ग्रोथ हो सकती है आपके हिसाब से कितना कम करना जी बारा यार्ट परसेंट होना चाहिए क्योंकि नसस्टी आइटम हर गरीप तक पहुच चाने चाहिए यह बहुत लगजरी आइटम नहीं अब यह स्टील फरिज्ट नसस्टी आइटम हो गई आपका नाम क्या जी जिस्वेंदर सिंग जी जो एक तरिक को सरकार बजट ला रही है आप किसान है आप यहां कनग भी लेकिया है चंडिगड़ नाजमंडी में तो आप क्या जाते हैं कि किसान को क्या राहत मिले इस बजट में किसान को हम सरकार से इसी मांग कर रहे हैं जो जो स्वामी नाफिल का रपोर्ट पहले बोलते भी लागू करें जो करना चाहिए हमारा खार्चा बहुत आ रहा है हमारे फसल का दाम पूरा नहीं में बात कि और खार्चे जैसे डीजल हो बहुत बढ़ गया खार्चे जादा है जो सरकार से आप चाहते होगी वो समस्या का हल करें जैसे जैसे सरकार ने पहले बाता किया तबी श्मामी ना वर लागू करें के वो होना चाहिए बाकी और भी जैसे प्याजबूर का दाम जादा आए इसको इसको लहना चाहिए इसको सभी की सूलत के लिए डीजल प्त्रॉल तो पारिया चाहिश ओगी है एक स्टूडेंट का जो बजट है उसके उपर फोकस किया जाए, एजुकेशन के उपर जादा फोकस किया जाए, क्योंकि हमने देखा है कि from the past few years education में जो हमारा बजट है वो कहीं ना कहीं डामडोल होता जा रहा है, लेकिन इससे हमारी marginalized communities जो हैं वो सबसे ज़्यादा फैक्ट रह जाएगा और हम देश को आगे लेकर नहीं जा पाएंगे, दूसरी मेरी उमीद है कि हमारी employment opportunities जो हैं वो generate की जानी चाहिए, क्योंकि after all जो matter करता है वो देश की income matter करती है, और देश का युवा कितना खुश है, देश का एक normal citizen कितना खुश है, वो private, वो कोई भी health care, education या से बीजेपी government आई है, जो सरकारी universities को government fund देती है, वो more than 50% से slash किया जा चुक है अब तक, पिछले 7-8 सालों में, तो ये improve किया जाना चाहिए, दूसरी बात है, आज हम देखने privatization increase हो रही है देश में, चाहे वो universities हो, चाहे वो सरकारी factories हो या institutions हैं, हर चीज privatization की तरफ हो का जाना चाहिए, ताकि एक normal इंसान को जो एक marginal background से व्यक्ति आता है, वो भी हार facility अवेल कर सके. Sir, as a common working citizen class, मैं तो, Sir, यही expect करूँगा कि जो हमारी inflation है, वो कम हो जाए, क्योंकि इस टाइम आपको भी पता है कि कैसे prices हर एक चीज़ के उपर जा रहे हैं, जैसे LPG हो गया, onions हो गये, pulses हो गी, या कुछ भी हो गया, vegetables and journal हो गयी, prices बहुत जादा जा रहे हैं उपर, तो हमारी जो government का जो budget है, उसमें कुछ ऐसा include होना चाहिए, कि जो एक household friendly रहे, थोड़ी सी जिनकी salary है, जैसे 20-30,000 per month salary है, वो अपना budget उनका ना हिले, उनका budget ना खराब होए, कि सिरफ उनको हर एक necessity भी मिले, और वो हर एक चीज़ को अच्छे से enjoy भी कर पाएं, ऐसा budget होना चाहिए, अगर उसमें कोई slab है, income tax की slab है, उसमें कुछ हमार को रियायत दी जाए, तो उसके लिए तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, जैसा कि आपने देखा ये थी चंडिकेट के अलग-अलग वर्गों की राय की क्या चाहते हैं, नई budget को लेके क्या उनकी नई आशाएं हैं, औ अपडेट्स के लिए अर्थपरकास TV को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें